नमस्ते दोस्तों ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आज की जो तेज़ गिर रावट मार्केट में निप्टी और बैंक निप्टी में हुई है उसके पीछे का रिजन क्या है फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कल के दिन मतलब 15 अर तारिक के दिन आपको का चार्ट लगाया हुआ है, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि हम लोग सिर्फ और सिर्फ प्यार्वर्ली प्राइज एक्षन को फॉलू करते हैं, प्राइज एक्षन में हम लोग trend का analysis सबसे पहले कर लेते हैं और trend के analysis का मैंने तरीका आपको बताया हुआ है, जब भी market series of higher highs लगाते जाता है और series of higher lows लगाते जाता है तो इसका मतलब uptrend में होता है तो सुबह market ने यह high बनाने के बाद near about equal high बना दिया तो इसका मतलब यह जो uptrend था वो यहाँ पे pause हो चुका था यह first thing आम लोगों को confirm हो गई फिर उसके बाद market में यह low बनाया हुआ था यह low को market में break करने के बाद यहाँ पे एक बात confirm हो गई कि market में अभी uptrend जो है वो खतम हो चुका है और यहाँ से market में downtrend चालू हो चुका है लेकिन इसके बाद आपको किस तरीके से trade करना चाहिए आपtrend ही मतलब immediate कही पे भी आपको buy नहीं करना है और downtrend ही इसका मतलब कही पे भी हम लोगों को sell नहीं करना है आपको properly level identify करना है और level आपको price action के हिसाब से identify करना है और option chain के हिसाब से उसका confirmation लेना है जैसे कि bank nifty में हम लोगों नहीं किया हुआ था bank nifty का अगर chart आप खोलते हो तो bank nifty में आपको clear cut दिखाई दे रहा है मैंने Friday की दिन जो वीडियो लगाया हुआ था वीडियो में मैंने clear cut बोला हुआ था कि bank nifty में जो है वो bank nifty में price action के हिसाब से clear cut downtrend बना हुआ है और इसके पीछे का मैंने complete reasoning भी करके आपको बताया हुआ था कि market जो है वो series of lower highs बनाते जा रहा है और series of lower lows बनाते जा रहा है तो downtrend confirm है और यह downtrend confirm होता है तो जब भी market यह important level के करीब आता है तो important level के करीब आजाने के बाद यहाँ पे आप sale का position initiate कर सकते हो अभी आपको लगेगा कि मैं market कतम हो जाने के बाद बता रहा हूँ कि sale का position initiate कर सकते हो ऐसा नहीं है दोस्तों मैंने already live market में sale का signal भी दे दिया था यह मैं आपको इसका proof भी दिखा देता हूँ आपके सामने यह telegram का channel मैंने खोला हुआ है यह telegram के channel में आप देख सकते हो कि सुबह 9 बच कर 22 मिनिट पर ही मैंने bank nifty में sale का signal already दे दिया था यह live market के screenshot है already मैंने 9 बच कर 22 मिनिट पर sale का signal दे दिया था और वो 9 बच कर 32 मिनिट पर activate हुआ था मतलब 10 मिनिट sufficient time मिला था लोगों को order punch करने के लिए तो यहाँ पर sale का already confirmation price action की हिसाब से हमें मिल चुका था तो बीच में market में यह जो भारी गिरावट आई यह purely और purely price action के हिसाब से आई हुई है मैंने जब गिरावट आना start हुआ था यहाँ पर आप देख सकते हो जब nifty में यह तेज गिरावट आना start हुआ था 12 बच कर 15-20 मिनिट के बाद तो मैंने सबसे पहले क्या क्या सबसे पहले मैंने Dow Jones पर जाके देखा कि अमरीकी market में कोई तेज गिरावट आ रही है कि है तो वो time पर यहाँ पर कोई भी ज़ादा तेज गिरावट नहीं थी फिर बाद में क्या हो गया बाद में एक समय ऐसा आया था कि यह लेवल पर अमरीकी market support ले रहे थे Dow Jones support ले रहा था तो हम लोगों ने वहाँ पर buy का भी trade किया था और buy के trade में भी हम लोगों ने अच्छा कासा मुनापा कमाया हुआ है यहाँ पर आपको वो भी दिखाई दे सकता है कि nifty के buy के trade में भी हमें profit मिला हुआ है तो इसी तरीके से आपको काम करना है जब भी market important level के करीब आता है तभी आपको trade करना है उसी के साथ आभी देख लेते हैं कि कल के दिन market में किस तरीके से analysis करना है तो यहाँ पर आगर आप देखोगे तो nifty का में आपके सामने daily का chart लगाया हुआ है यह daily के chart में आप देखते हो तो आपको यहाँ पे clear कर दिखाई दे रहा है कि market जो हो series of higher highs और higher lows बनाते जा रहा था फिर उसके बाद क्या हो गए यह high के बाद market में यह high बनाया और यह high बनाया मतलब almost equal high बना दिये है और low अगर आप देखते हो तो lower lows market बना चुका है equal highs बना दिये है तो इसका मतलब यहाँ पे जो uptrend बना हुआ था यह uptrend यहाँ पे pause हो चुका है और market lower lows बनाते जा रहा है तो इसका मतलब यह है कि sentiment जो है हो sentiment bearish हो चुका है market का जी हाँ दोस्तो market जब यहाँ पे lower lows बनाते जा रहा है तो sentiment bearish हो चुका है और अगर आज के दिन पे आगर आप देखते हो तो यह जो candle structure यहाँ पे बना हुआ है इसको technical language में बोलते है bearish candle तो यह bearish engulfing जो यहाँ पे बना हुआ है यह bearish engulfing भी downtrend को ही continue करता है तो अगर आपको downtrend में signal लेना है तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको एक important level calculate करके देखने पड़ेंगे मैंने पहले daily chart के उपर देखा लेकिन downside का कोई level नहीं मिल रहा था हमें सिर्फ upside का level मिल रहा है upside का level मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है तो upside का level यह जो 11,568 का जो level है इसके अगर market उपर जाता है तभी market में uptrend में जा सकते है आभी downside की तरफ कोई भी level हमें नहीं मिल रहा है कल सुबह में dow jones देखूंगा बाकी market देखूंगा और अगर मुझे कोई level मिलता है nifty में तो यह free वाले channel में मैं update कर दूँगा फिर उसके बाद bank nifty का अगर आप chart देखते हो तो bank nifty में बहुत बढ़िया momentum दिया हुआ है दोस्तों और आपको bank nifty में precaution लेना पड़ेगा cautious होना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखते हो तो यहाँ पर market continuously one sided momentum देखे downtrend बता रहा था और downtrend के बाद market एक consolidation की phase में गया हुआ था और यह consolidation के phase को market आज break कर रहा है मैंने already दोस्तों आपको बहुत बार सिखाया हुआ है यह कौन सा pattern है यहाँ पर pole बना हुआ है और यह एक type का flag बना हुआ है तो यह flag with the pole pattern जो रहता है वो train continuation का pattern है train continuation का मतलब यह होता है कि यह structure बनने से पहले जो train market में बना रहता है वही train आगे जाके continue होता है अगर आज का consolidated closing यह level के नीचे आता है मैं आपको level भी बता देता हूँ कि कौन सा level है यह अभी live market चालू है और वही पर मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आज का consolidated closing अगर 22,08 के नीचे आता है तो market में तेज गिरावट आने की संभावना है तो आपको closing देखना पड़ेगा कहां पे आता है लेकिन एक बात तो यहाँ पर confirm हो चुकी है कि यहाँ पर weakness already बना हुआ है तो कल के लिए अगर आपको trade करना है bank nifty में तो important level रहेगा 22,08 का अगर यह level के नीचे market open होता है और नीचे open होने के बाद दुबारा यह level पर आता है क्योंकि यह बहुत ही important level बन चुका है 22,08 का level अगर intraday में कोई level बनता है तो intraday के level में आपने यह free वाले telegram channel में update कर देता हूँ और यहाँ पर मैं free में intraday के signals भी देता हूँ जो signal में free of cost यहाँ पर देता हूँ तो यह telegram channel का link में वीडियो के नीचे description box में दिया हुआ है completely free channel है यहाँ पर आपको free में intraday के signals मिल जाएंगे और एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि यह जो आपना educational channel है नयन पोकर कर professional trader के नाम से यह channel के उपर मैंने बहुत सारे educational videos अल्रेडी लगाये हुए है तो मेरे आपसे request वेगी कि आप यह channel को subscribe कीजे और subscribe करने के बाद bell icon का button दबा दीजे तो मैं जैसे कोई नया video launch करता हूँ immediate आपको उसका notification आ जाएगा अगर यह video आपको अच्छा लगता है तो इसको like कीजे और like करने के बाद share कीजे तो जादा से जादा लोगों तक यह video पोच जाएगा अगर आपको किसी particular topic के उपर video बना के चाहिए तो comment section में मुझे वो topic का नाम बता दीजे तो मैं मेरी तरफ से वो video बनाने की पूरी की पूरी कोशिश करूँगा आशा है कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा और इससे information मिला रहेगा Thank you so much